जी हां दोस्तों, पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश के बीच खेला जा रहा फ़र्स्ट टेस्ट मैच का डे वन बेहद ही खूबसूरत देखने को मिला, जहां पर एक समय पर पाकिस्तान की टीम का पलड़ा भारी नजर आया, तो वहीं लास्ट में यानी कि आखिरी सेशन में पाकिस्तान के खिलाफ बांग्लादेशी बल्लेबाजों ने बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी का मुआयना पेश किया। आप सभी को बता दें, दो बल्लेबाज ने पूरे मैच का रुख ही पलट दिया है और पाकिस्तान के गेंदबाजों को उनकी नानी याद दिला दी। जिस तरीके से शुरुआत में धड़ल्ले से विकेट चटकाती नजर आई पाकिस्तान की टीम, तो वहीं दूसरी तरफ सेकेंड सेशन और तीस, तीसरे सेशन में दोस्तों पूरी तरीके से गेम को पलटने का मादा रखा बांग्लादेशी बल्लेबाज Mushfiqur Rahim और Liton Das ने। जी हां दोस्तों, जहां गेंदबाजी में Shaheen Afridi, Hasan Ali, Faheem Ashraf और Sajid Khan जैसे गेंदबाज चमके, तो वहीं पर दोस्तों Mushfiqur Rahim जैसे कई सारे बल्लेबाज तो हमने देखे हैं बांग्लादेश से, लेकिन Liton Das ने जो आज साथ दिया उनका बखूबी तरीके से बल्लेबाजी से क्या दिल जीता है बांग्लादेशी टीम ने। आइए दोस्तों आपको पूरे दिन का हाल बताते हैं, क्या कुछ मैदान पर घटा, कैसे दोस्तों यहां पर यह मैच और रोमांचक हो गया है, क्योंकि एक समय पर लग रहा था कि पाकिस्तान के लिए तो बड़ा ही आसान होगा ये पहला टेस्ट मैच जीतना, क्योंकि शुरुआत में जो चार विकेट थी उनचास रन पर गिर गई थी, लेकिन जो दिन का अंत हुआ है दोस्तों दो सौ तिरपन रन चार विकेट के नुकसान पर, यानी कि दो सौ चार रनों की पार्टनरशिप। क्या खूबसूरत ये पार्टनरशिप, इसकी तारीफ करते हैं आगे वीडियो में। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग अपडेट पा सकें। तीन टी ट्वेंटी दो टेस्ट मैचों की सीरीज पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश, इसमें पाकिस्तान की टीम बांग्लादेश टूर पर है, जहां तीनों टी ट्वेंटी मैच दोस्तों बांग्लादेश को पाकिस्तान की टीम ने बड़ी ही बखूबी हराया और आखिरी टी ट्वेंटी मैच तो काफ़ी रोमांचक और काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहा था, आखिरी गेंद तो खासकर, और लेकिन करते कराते पाकिस्तान ने तीनों टी ट्वेंटी मैच जीत लिए। अब बारी है टेस्ट मैचों की, और ये कह सकते हैं दोस्तों कि इन टेस्ट मैचों के कहीं ना कहीं जो अंक है वो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की अंक तालिका में भी जोड़े जाएंगे। तो यहाँ से दोस्तों हर टीम चाहेगी अपने अंक बढ़ाने के लिए। पाकिस्तान की टीम ने शुरुआत में अपना रवैया जिस तरीके का दिखाया उससे साफ पता लग रहा था कि इनका खतरनाक रुख बांग्लादेश के लिए खतरे की घंटी बनकर आया है। बांग्लादेश ने दोस्तों टॉस जीतकर यानी कि जो कप्तान Mominul Haque और यहां पर दोस्तों Babar Azam टॉस के लिए आए तो देखने को मिला बांग्लादेशी कप्तान ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। मैदान की बात करें तो मैदान है दोस्तों जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चट्टोग्राम का यह मैदान दोस्तों, जहां पर बांग्लादेश की playing 11 देखने को मिली Shadman Islam, Saif Hassan, Najmul Hossain Shanto, Mominul, Mushfiqur Rahim, Liton Das, Yasir Ali, Mehidy Hasan, Taijul Islam, Abu Jayed, Ebadot Hossain. सबसे बड़ा जो नाम शाकिब अल हसन है दोस्तों वो देखने को नहीं मिला, तो बांग्लादेश की टीम भी फीकी फीकी नजर आ रही है। लेकिन वहीं बात करें पाकिस्तान की टीम की playing 11 की, तो पाकिस्तान की दोस्तों playing 11 हमें काफी धाकड़ देखने को मिली, या यूं कहें कि पाकिस्तान की जो टेस्ट की टीम है वो और भी मजबूत नजर आ रही है जब से दोस्तों यहां पर कई खिलाड़ियों का फॉर्म बेहतरीन चल रहा है।
जहां बात करें दोस्तों पाकिस्तान की playing 11 की, तो वो देखने को मिले Abdullah Shafique, Abid Ali, Azhar Ali, Babar Azam कप्तान, Fawad Alam, Mohammad Rizwan, Faheem Ashraf, Nauman Ali, Hasan Ali, Shaheen Afridi और Sajid Khan. Pakistan की बेंच पर Imam-ul-Haq. अब बात करें किस तरीके से पहले पाकिस्तान के खिलाफ Bangladesh की टीम बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरी एक बड़े स्कोर के इरादे को रखते हुए, लेकिन पहले सेशन ने दोस्तों पूरी तरीके से तबाह कर दिया Bangladesh की टीम को। पहला सेशन का करीब हाफ टाइम ही बीता था और तो और सत्रहवें ओवर के अंदर तक दोस्तों चार विकेट गिर चुकी थी। Shadman Islam दोस्तों Saif Hassan के साथ ओपनिंग करने के लिए और ओपनिंग पार्टनरशिप और सिर्फ 19 रन की देखने को मिली, जिसमें Saif Hassan ने बनाए थे 14 रन 12 गेंदों में। इसको टी ट्वेंटी बनाने की कोशिश कर रहे थे क्या ये? 116 का स्ट्राइक रेट था, लेकिन Shaheen Afridi ने अपनी धारदार गेंदबाजी से इनका विकेट चटकाया। तीन चौके लगाए थे Saif Hassan ने अपनी इस चौदह रन की पारी में, बारह गेंदों पर चौदह रन बनाया दोस्तों टेस्ट में, मतलब इनका एक अलग ही इरादा नजर आ रहा था। अच्छा हुआ Shaheen Afridi ने जल्दी आउट कर दिया, वरना तो ये पाकिस्तान टीम के लिए काफी खतरनाक बन जाते। तो चौदह रन बनाकर Saif Hassan का विकेट पहला मिला यहाँ पाकिस्तान की टीम को। दूसरा विकेट भी आने में ज्यादा देर नहीं लगी, आठवें ओवर में ही दोस्तों दूसरा विकेट Shadman Islam के रूप में Hasan Ali ने ले लिया था। अट्ठाईस गेंदों में चौदह रन दोस्तों Shadman Islam ने तीन चौके की मदद से बनाए थे। पचास का इनका स्ट्राइक रेट था और ज्यादा बड़ी यहां पर पार्टनरशिप दोनों ही बल्लेबाज यानी कि Shadman Islam और नजमुल के बीच हुई नहीं थी। यहां पर दस बारह रनों के बीच पार्टनरशिप से क्या ही होता है टीम का। तो Shadman Islam भी चौदह रन बनाकर Hasan Ali के हाथ हुए आउट और एलबीडब्ल्यू आउट हुए थे। Saif Hassan कैच आउट हुए थे, Shadman Islam हुए थे एलबीडब्ल्यू आउट। तो टीम यहां से मुसीबत में फंस चुकी थी Bangladesh की, उनके सामने ज्यादा बड़ा कोई लक्ष्य अब नजर आ नहीं रहा था क्योंकि दोनों ओपनिंग बल्लेबाज तैंतीस रन के अंदर सिमट चुके थे। सबसे बड़ा झटका उनको तब लगा जहां पर Najmul Hossain Shanto खेल रहे थे और दूसरी तरफ से कप्तान Mominul Haque देखने को मिल रहे थे। मोमिनुल ने दोस्तों उन्नीस गेंदों पर छह ही रन बनाया था और Sajid Khan ने यहां पर मैच का तीसरा विकेट लिया, कैच पकड़ी रिजवान ने। देखने को बात यह अच्छी मिली कि पाकिस्तान के जो पांचों गेंदबाज हैं वो अच्छी फॉर्म में नजर आए। Nauman Ali को छोड़कर बाकी सभी को एक एक सफलता हाथ लगी, यानी किसी भी गेंदबाज को यहाँ पर पूरी तरीके से पिच से मदद नहीं मिल रही, सबको मदद मिल रही। तो ये एक अच्छा पॉइंट रहता है क्योंकि आप सब विकेट चटकाते नजर आएंगे। Mominul Haque के आउट होने के बाद दोस्तों यहाँ पर जब टीम टीम का स्कोर पंद्रहवें ओवर की पहली गेंद तक सैंतालीस रन था तो तीसरा विकेट खो दिया और चौथा विकेट दोस्तों उसके अगले ओवर में ही आ जाता है। उनचास रन पर लगता है Najmul Hossain Shanto के रूप में बड़ा झटका, चौदह रन पर उनका भी विकेट गिरता है और ये विकेट दोस्तों Faheem Ashraf लेते हैं, Sajid Khan पकड़ते हैं कैच। चार विकेट टीम Bangladesh बिखर चुकी थी पूरी तरीके से। उनचास रन पर सत्रहवें ओवर के अंदर चार विकेट। सबसे ज्यादा दिक्कत वाली बात यह थी कि चार विकेट खो दी, ऊपर से यहां पर इनके पास क्या ही नजर आएगा इनके आगे की राहें। लेकिन आपको बताएं यहां से पारी को संभालते हैं Mushfiqur Rahim और Liton Das. ऐतिहासिक पारी, इतिहास के पन्नों में दर्ज होने वाली पारी इन्होंने खेली, क्योंकि जब आप सोच लीजिए उनचास रन पर टीम का चार विकेट गिर जाए तो यहां से क्या ही बचता है।
दोस्तों चार विकेट के बाद क्या यहाँ पर कुछ ऐसा ही चमत्कार होता है, क्योंकि इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के पहले टेस्ट के दौरान भी हमने डे वन के बाद देखा कि 145 पर चार थी टीम इंडिया, वहां से जडेजा और श्रेयस अय्यर ने पारी निकाल कर दी और दोनों के बीच 120 रन से प्लस की पार्टनरशिप देखने को मिली। और यहाँ पर तो दोस्तों 204 रन की पार्टनरशिप हुई, क्योंकि जब उनचास रन पर चौथा विकेट गिर रहा है और आपका दिन का खेल खत्म हो रहा है दो सौ तिरपन चार विकेट के नुकसान पर, तो आप समझ जाइए हमेशा ही टेस्ट क्रिकेट में यह कहा जाता है कि शुरुआत के दस से पंद्रह जो ओवर होते हैं वो अगर किस तरीके से बल्लेबाज सर्वाइव कर गए तो आगे के मैच में बल्लेबाजी कर पाना थोड़ा आसान रहता है सेकंड सेशन और थर्ड सेशन तक। सुबह ही दोस्तों ये मुकाबला शुरू हुआ था साढ़े नौ बजे के आसपास भारतीय समय अनुसार, तो यहां पर देखने को मिला किस तरीके से इन्होंने पहला सेशन पार किया। उसके बाद तो दूसरे सेशन में दोनों बल्लेबाज सेट होकर बल्लेबाजी कर रहे थे और तीसरे सेशन में तो इनसे बड़ा बादशाह कोई था ही नहीं। एक सौ नब्बे गेंदों पर बयासी रन Mushfiqur Rahim ने बनाए, दो सौ पच्चीस गेंदों पर एक सौ तेरह रन की शतकीय पारी नाबाद खेली, ग्यारह चौके एक छक्के की मदद से Liton Das ने। पूरे क्राउड ने, पूरे यहां पर कह सकते हैं कि टीम मेंबर्स ने इनका तालियों की गड़गड़ाहट के साथ अंदर स्वागत किया। यहां पर पवेलियन में बनता भी है दोस्तों, क्योंकि दो सौ चार रन की पारी तब खेल रहे हैं जहां से शाहीन अफरीदी, Hasan Ali जैसे गेंदबाज धारदार गेंदबाजी कर रहे हैं। शाहीन अफरीदी ने अट्ठारह ओवर में चार मेडन ओवर डालते हुए पचास रन दिया, एक विकेट चटकाया। Hasan Ali को एक विकेट मिला, Faheem Ashraf को एक विकेट मिला, Sajid Khan को एक विकेट मिला, Nauman Ali बिना विकेट के रह गए सूखे। तो दो सौ तिरपन चार विकेट के नुकसान पर Bangladesh का फर्स्ट इनिंग के दौरान पहले दिन की स्टंप्स तक स्कोर रहा है और दूसरा दिन भी दोस्तों यही से शुरू होगा जहां से Liton Das और Mushfiqur Rahim शुरुआत करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों फिर से नई गेंद थमा दी जाएगी हाथ में, नब्बे ओवर का खेल के आसपास का होगा खेल, क्या उसमें Mushfiqur Rahim और Liton Das फिर सर्वाइव कर पाएंगे? बाकी स्कोर तो इन्होंने बहुत बेहतरीन बना दिया है, मतलब एक कह सकते हैं कि लड़ने लायक टोटल है फर्स्ट इनिंग के दौरान, वरना जिस तरीके से शुरुआती चार विकेट खोई थी ऐसा तो स्कोर कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा था। तारीफ के काबिल ये बल्लेबाजी, तारीफ के काबिल आज Pakistan की फर्स्ट सेशन के दौरान गेंदबाजी भी हुई थी, लेकिन सेकंड सेशन और थर्ड सेशन Pakistan के खिलाफ Bangladesh ने अपने नाम किया और Bangladesh के मैदानों पर यह मुकाबला हो रहा है। इतनी आसानी से तो Bangladesh हार मानने वाली नहीं है। देखते हैं दोस्तों यहां पर किस तरीके से Bangladesh और इस टेस्ट सीरीज के दौरान रोमांच पैदा करती है, देखना बहुत दिलचस्प होगा। तीनों टी ट्वेंटी मैच हारी थी, लेकिन यहां पर टेस्ट मैच जीतकर आगे बढ़ने की इंटेंशन रहेगी, लेकिन Babar Azam यहां पर कुछ ना कुछ हथियार लेकर आएंगे दूसरे दिन के खेल पर। Next9Sports की रिपोर्ट।